चाहते हैं कि जो अच्छे कदम उठाएगें सरकार के द्वारा इस बिल के माद्यम से वो मीडिया के मित्रों के माद्यम से कम से कम पूरी जंता तक जुरूर पहुंचे एक सो दस साल पुरानी फिल्म इंडस्ट्री जहां राजा हरीश चंदर जी जैसी फिल्म बनाई उसके बाद पहली इंडिन टॉकीस की अगर मैं बात करूं तो आलम आरा से लेकर सत्याजीत रे की अंदर पंचाली वाली पिक्चर ना जाने कितनी फिल्मों की अंगिंत गिंती यहां पर हो सकती है बारत प्रती वर्ष दो हजार से ज्यादा फिल्में एक साल में बनाता है यह दुनिया का कोई देश नहीं कर सकता और किवल एक भाशा में नहीं अनेक भाशाओं में करता है आज किसी को बॉली वूड किसी को टॉली वूड किसी को कॉली वूड किसी को स आज दुनिया की बड़ी से बड़ी फिल्में भी हो जो बिग बजट फिल्में उनका भी पोस्ट प्रडक्शन काम आज हिंदोस्तान में होता है कोई मुंबई में होता है बैंगलोरू में होता है कोई हैदराबाद में तो कोई तमिलाडू में होता है और हमें इस बात का गर् फिल्मों तक इन सब के लिए post production की और भारत की और देखते हैं आज सही समय है यही समय है कि इंडिया content hub of the world बने और इंडिया content hub of the world बनकर ही रहेगा अगर मैं आपके सामने कहूँ the elephant whisperers की बात करूँ आरारार की बात करूँ या फिर all that breeds इन सबने आसकर में इनका नाम आने से एक तरह से history create की है और यही नहीं KGF2, RRR कांकारा जैसी पिच्चरों ने जो तमिल, तेलगू, मल्यालम, कंड़ा ऐसी अलग-लग film industry को और बल दिया है मैं कह सकता हूँ वर्षों से हमारी South की film industry जिस पहचान की मांग करती थी आज South की filmों ने regional नहीं, national नहीं, international नाम बनाने का काम किया है, यह बहुत बड़ी बात इसलिए हमारा दाइत वो और भी बड़ा हसरकार के नाते हो जाता है कि Piracy को कैसे रोका जाए South के कई शहरों में तो ऐसा है, मानने स्पीकर मोदे कि वहाँ पर तो लोग अगर 9 बजे का शो है, तो सुबह 6 बजे आकर बैठ जाते हैं कि हमने पहला शो पहले दिन देखना है अगर यह बिलना आए तो उन जैसे लोगों के साथ अन्याए भी होगा और जो लोग किरन जी, नर्वा जी, मनोज भाई जैसे या नमनी जी जैसे कलाकारों की फिल्मे बनाते हैं यह उनके साथ भी अन्याए होगा कि उन्होंने पैसा तो लगाया लेकिन पाइरेशी से चुरा कर किसी ने अंतराश्चे बजार में स्थानी तरफे बेज दिया तो ना उनको उनके दाम पूरा वापिस मिलता है और उनका जो क्रियेटिविटी है, उसको भी खतम करने का काम किया जाता है अब भारत में अगर देखा जाए, इंडिया इस नोन ऐस अ कंट्री आफ स्टोरी टेलर्स और जो उसके पिछे हमारी लेगेसी, हमारी कल्चर, हमारी डाइवरसिटी, हमारा हेरिटेज इन सब का एक बहुत बड़ा रोल है और हमें गाउं गाउं की बातें, अपने कल्चर से जुड़ी बातों को आज देश दुनिया के पंचाने का एक अफसर है मैं एक उधारन आप सब के सामने रखना चाहूंगा आज से 6-7 मिने पहले मैंने सेंटरल एशिया के देशों के यूट डेलिगेशन को होस्ट किया तो शाम के समय जब उनको भोजन दिया मानने सबाब अथी तो तुरुमेकिस्तान, कजाकिस्तान, उजबेकिस्तान, कजाकिस्तान इनके युवाजों थे, उनको हमने भारत के डांसिस दिखाये, भारत का कल्चर दिखाया उन्होंने अनुरोध किया कि वो भी अपनी कुछ कल्चरल आइटम पेश करना चाहते हैं और हमने अनुमती दे दी, मुझे लगा शायद वो अपने देश का कुछ गा कर बताएंगे जब वो मंच पर आए, तो किसी ने कौन से जमाने का गाना गाया मिथुन चकरवती की फिल्म जब आई थी, उनमेंसे अधिकतर लोग पैदा भी नहीं हुए थे तो पहला गाना गाया, I am a disco dancer, वो किसने गाया, Central Asia के देश के लोग, दूसरा गुरूप आया तो उसने क्या गाया, जिमी, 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 आजा, आजा, आजा और ये कौन गारा, वो अपनी भाशा में गारे हैं, अपने instrument के साथ उसको बजा रहे थे ये दिखाता है कि भारत के soft power की ताकत क्या है, और अगर इस देश से लेकर Central Asia रशिया तक, रशिया में में फुटबॉल का World Cup देखने क्या 2018 में, तो मेरा नाम जोकर की बात करते थे, राजकपूर जी की फिल्म की, तो soft power की ये ताकत है कि हम देश और दुनिया में अपना culture, अपना cinema, अपने कला की चाप चोड़ सकते हैं, और वो चाप चोड़ने का काम हमरे कलाकार करेंगे, पारेशी लोगने का काम हम इस बिलके माध्यम से करेंगे, अब ये इंडस्ट्री जो है, ये इंडस्ट्री का साथ भात धन्वाद, नहीं सर, सर, सर बिलके कुछ पी important issues र जो लाखों लोगों को रोजगार दे सकती हैं, ये उनके भी हम हितों को देख रहे हैं, और इसके साथ साथ ये feature films हो, documentary, original film हो, TV shows हो, ऐसे बहुत सारे लोगों के हितों का ध्यान भी हम लोग रख रहे हैं, आज अगर देखा जाए, तो इन सब के साथ साथ मनने हैं, सभापत हैं, copyright act हो, या IT act 66 हो, उसका क्या करेंगे, तो मैं उस पे भी थोड़ा clarification यहां पे करना चाता हूँ, क्योंकि industry के लिए media के लिए जानना बहुत अवश्यक है, पीन साते हो, आज था रहे हैं, तो ने निए परसे प्रया ध साल तक उसको सजा हो सकती है, तीन लाक रबे तक का फाइन हो सकता है और पांच परसेंट उसको ओडिटिट गॉस प्रड़क्शन तक का भी फाइन हो सकता है, तो एक तरह से उसका ध्यानिस में रखा गया है, तो एक सब्ट्वाइब यहां पिर सप्टेशन न सकशन पुरोण प्रवजिट था प्रविए अचित प्रविजिट निए लिए टक यहां प्रविड प्रविज विह निए अडिए निए अड्यू फ्त फच्शन फट्टिट गॉस की फट्ट छिए अट्रवाराइब आ अ्षन्सेस्ति अढस्देस् फितिक्ज़ के लिधरिगग्त धिच्छीड ग्रिक्विज़ कि पनाः ग्रिक्याग्त अभैग्तेस्ट अशन्सेटों। infringing the copyright of the copyright holder of a film shall be punishable with imprisonment of a term which shall not be less than six months but which may be extended to three years and fine which shall not be less than 50,000 rupees may be extended up to 2 lakh rupees. इसी तरा से Section 66 का Information Technology Act में भी उसको पांच लाख रपे तक की सजा हो सकता है. बहुत बहुत धन्वाद मंतर जी तरा से दिया जा सकता है. बहुत बहुत धन्वाद और इसके साथ साथ हमने जाएन के फिर कंपोसेशन की बात भी कही है. साथ ही साथ मानने हैं उनके जो केबल 10 साल में उसको लाइसेंस खतम हो जाता था. अब फिल्म वालों का लाइसेंस दस साल में खतम नहीं होगा. सारी उमर के लिए उनको लाइसेंस भारत सरकार ने दे दिया है. कोई जफ्तर के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे. कोई पर दिखाना चाता है. तो जो क्लॉज CBFC आपको चेंज करने के लिए कहेगा, वो केबल टेलिविजिन नेटवर्क के प्रोग्राम कोड के अनुसार अगर आप कर दोगे, तो टेलिविजिन पर भी आपको फिल्म दिखाने का पूरा दिखार मिल जाएगा. आपको कोई नहीं रोकने का. एक बहुत इंपॉर्टन जज्जमेंट है सर, केम शंकरपपा वर्सिस इननाफ यहाँ पर उखा रहे हैं, ना कि उनके इसक में मदद करने के लिए, 1952 में जब ये पहली बार इस पर कानून बना था, 1952 के बाद बड़े संचोधन नहीं हुए, आज से 40 साल पहले किवल एक आदा बड़ा संचोधन हुआ, लेकिन पाइरेसी की समस्या ने इस देश में बहुत बड़ी चिंता खड़ी की, और देश और दुनिया के सामने बहुत बड़ी चिंता है, पूरी फिल्म इंडस्ट्री वर्षों से मांग कर रही थी, कि पाइरेसी की समस्या से मुक्ती मिले, और सरकार इस बिल में शंचोधन करे, आज मुझे कहते हुए इस बात का गर्ब होता है, कि नरेंदर मोधी जी की सरकार में जेंडिया की सरकार ने, फिल्म वालों के हित के लिए और देश के हित के लिए, आज बहुत बड़ा शंचोधन इस बिल में करने के लिए लाए है, ये चल चितन शंचोधन बिल जो है, सेनमोटोग्राफ, अमेंडमेंट बिल 2023, इसमें अगर आप देखेंगे, तो हमने 2019 में, जब ये सेनमोटोग्राफ, अमेंडमेंट बिल लाए है, तब इसको स्टैंडिंग कमेटी में भेजा गिया, और स्टैंडिंग कमेटी में काफी लंबे समय तक चर्चा हुई, और 2020 में स्टैंडिंग कमेटी ने इसको वापिस अपने सुझाव देकर भेजा, और उसके बाद, अगर आप देखेंगे स्टेंडिंग कमेटी के सुजाबों के बाद 16 माज 2020 के बाद हमने इंडस्ट्री के साथ और अन्य स्टेक होलडर के साथ वाइडर कंसल्टेशन करके इस बिल को हम लेकर आए हैं